यहाँ उल्टा हो रहा है, डेमोक्रेसी में सरकार अपने आप को शासक मान बैठी है और वो कहती है नहीं नहीं इसी से इलेक्शन होगा। अरे होते कौन हो भाई तुम? लोगों की अपॉर्चुनिटी, व्यवसायों पे डाका डाला जा रहा है, मुंह खाए आंख शरमाए और इस तरह करके दबाव में कि देश बोल नहीं पाएगा और तुम चुपचाप आके फिर इलेक्शन कराओ ईवीएम से और चुपचाप जीत जाओ। गड़बड़ भी करेंगे तो ये लोग बोल नहीं पाएंगे। ये तो सोचने की बात ही नहीं थी, इसको खत्म ही कर देना चाहिए। तो ये तो जनता चाहती है और चीख चीख के चिल्ला रही है, मशीनों में गड़बड़ है, मशीनों में लाइव दिखा रहे हैं गड़बड़ कैसे है और कैसे हो सकती है। इससे बड़ा क्या तानाशाही वाला मामला होगा कि जितने भी ये फोटो नेताओं के चिपके हुए हैं कहीं भी, चाहे वो किसी सीएम का हो चाहे किसी पीएम का हो, सब पे लोग कालिख पोतेंगे इलेक्शन से पहले।
नमस्कार, मैं NOORJAHAN और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ। लगातार ईवीएम को लेके आंदोलन हो रहे हैं। खुद सुप्रीम कोर्ट के वकील जो है JANTAR MANTAR पे पहुंच के उन्होंने ईवीएम को लेके जो लाइव हैकिंग दिखाई थी, तमाम ये इस तरीके की चीज़ें नज़र आ रही हैं और नारे ये लगाए जा रहे हैं कि ईवीएम हटाओ और देश बचाओ। उसी को लेके एक बार फिर से प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। इसी चीज़ पे चर्चा करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सुप्रीम कोर्ट के वकील। सर, क्या कहेंगे आप जिस तरीके से आज प्रेस कॉन्फ्रेंस उसमें क्या तमाम चीज़ें नज़र आईं?
देखो, इसमें सारी बातें ये थी कि ईवीएम में वीवीपैट के जरिए पर्ची और पर्चियों की दोबारा गिनती, उसमें इलेक्शन कमीशन बताते हैं बहाना बना रहा है कि उसमें समय ज़्यादा लगेगा, एक दो दिन ज़्यादा लगेगा। अरे भाई, समय की बात थोड़े है, बात है महत्वपूर्ण फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराने की, और फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराना ज़्यादा महत्वपूर्ण है, समय कितना लगे वो महत्वपूर्ण नहीं है। उस पर खर्चा दो चार रुपये ऊपर नीचे आए वो भी महत्वपूर्ण नहीं है। <clears throat> तो ये था वीवीपैट में फिर भी गड़बड़ की जा सकती है, उसमें चांसेस हैं किसी न किसी धांधली से, इसलिए इन शंकाओं को ख़त्म करो और देश के सामने, क्योंकि सभी ऐसे देश जो टेक्नोक्रेट कंट्री हैं वहाँ भी इलेक्शन भी इस मशीन से नहीं होता, उन्होंने बंद कर दिया। सीधा सा मतलब है जब विकसित देश भी इस तरह के इलेक्शन को बंद कर चुके हैं मशीनों से, ईवीएम मशीन से, तो इस देश में इतना प्रेशर क्यों दिया जा रहा है, जबकि बिना रिजर्व बैंक की सलाह के, बिना लोगों की सलाह के, बिना आंकड़ों के प्राइम मिनिस्टर रात को आठ या बारह के बजे आते हैं और टीवी पे आके देश के नोट बंद कर देते हैं। वो फैसला, इस तरह के फैसले किए जा सकते हैं जिसमें लाखों करोड़ों रुपए लगे दोबारा नोट छापने में। तो ये तो जनता चाहती है और चीख चीख के चिल्ला रही है, मशीनों में गड़बड़ है, मशीनों में लाइव दिखा रहे हैं गड़बड़ कैसे है और कैसे हो सकती है, <coughs> और बार बार सुप्रीम कोर्ट में भी लोग गए हैं। तो ऐसे मामले में तो इमीडिएट ये तो सोचने की बात ही नहीं थी, इसको ख़त्म ही कर देना चाहिए और इलेक्शन, इलेक्शन बैलेट पेपर से होने चाहिए जो कि सभी विकसित देशों में होते हैं।
2024 बेहद ही नज़दीक है, 3-4 महीने में ही लोकसभा चुनाव है, तो आपने काफ़ी देर नहीं कर दी ये मुद्दा उठाने में?
देखो, ये देर नहीं कर दी, ये तो बात तो पूरे देश में चल रही है।
लोग इंतज़ार में रहते हैं कि भाई इस तरह की बात सरकार के साथ जो करेंगे वो लोग करेंगे जो जिनको विरोधी दल कहा जाता है। हालांकि विरोधी दल नहीं होते, जो विपक्ष में रहते हैं या जो सरकार का हिस्सा नहीं है, मगर देश में पार्टियां हैं वो। अब ये पार्टियां सारी की सारी गली सड़ी हुई होगी सारी पार्टियां। इन सारी पार्टियों में ऐसे नेताओं की भरमार है जो कि इन पार्टियों पे कब्जा किए बैठे हैं, जो वैसे भ्रष्टाचारी रहे हैं किसी न किसी रूप में, और भ्रष्टाचार का काला धन जिनके पास में है वो कहीं ना कहीं सरकार की पकड़ में है और सरकार को भी मजा आ रहा है कि इन लोगों के पकड़ने से क्या होगा, अपोजिशन बिखरा रहेगा, कमज़ोर रहेगा और तुम चुपचाप आके फिर इलेक्शन कराओ ईवीएम से और चुपचाप जीत जाओ। गड़बड़ भी करेंगे तो ये लोग बोल नहीं पाएंगे, क्योंकि जो बोलने की हैसियत रखते हैं उन स्टेटों में, ज़्यादातर नेता ऐसे लोग हैं जिनके पास भ्रष्टाचार का पैसा है, वो कहीं ना कहीं ईडी और इनकम टैक्स सीबीआई से डरे हुए लोग हैं। वो दिन में अपनी पार्टियों में होते हैं, रात को बीजेपी में होते हैं। ये इस देश के साथ धोखा चल रहा है अपोजिशन का भी। अब अपोजिशन ने बिल्कुल कुछ नहीं किया, तो इसीलिए आम आदमी हमारे जैसे और सब लोग कोशिश कर रहे हैं, और ये कोशिश है तो सच्चाई और देश भी चाहता है, मगर पॉलिटिकल पार्टियां इसके लिए एकजुट नहीं हो रही, ये उन वो जाने। इस ऐसे इस मामले में, ट्रांसपेरेंट इलेक्शन के मामले में अगर अपोजिशन पार्टी भी रोल अदा नहीं कर पाएंगी तो ये भी किसी देशद्रोह से कम नहीं है।
तो सवाल यही उठ रहा है ना कि जब जनता चाह रही है कि बैलेट पेपर से चुनाव होने चाहिए तो विपक्षी पार्टी क्यों नहीं सामने आ रही है? क्योंकि अगर बैलेट पेपर से चुनाव हो जाते हैं तो क्या पता चेंजेस दिखाई दें।
ये, ये शासन नहीं है, राजाओं का शासन नहीं है, डेमोक्रेसी है। डेमोक्रेसी में जनता हुक्म सुनाती है, सरकार हुक्म नहीं सुनाती। सरकार को फॉलो करना होता है। यहाँ उल्टा हो रहा है। डेमोक्रेसी में सरकार अपने आप को शासक मान बैठी है और वो कहती है नहीं नहीं इसी से इलेक्शन होगा। अरे होते कौन हो भाई तुम? इसलिए लोगों को इन चीज़ों को समझने में और अपने हकों के प्रति जागरूक होने में और बोलने में थोड़ा सा समय लग रहा है, क्योंकि देश के हालात ऐसे हैं, बेरोजगारी के, गरीबी के। अस्सी करोड़ लोग तो, अस्सी नब्बे करोड़ लोग तो निःशुल्क राशन की लाइन में हैं। किसानों को पैसा भेज के उनको भी ठंडा करने की कोशिश की गई, कहीं बहनों को बहनों के नाम पे, कहीं किसी नाम पे सरकारी स्कीमों का जो बेनिफिट दे दे के लोगों को नपुंसक बना दिया इस देश के लोगों को, जबकि एक देश का कोई भी नागरिक निकम्मा नहीं है, सब इतने अच्छे हैं कि जितना उसको चाहिए उतना कमा सकते हैं, बल्कि उससे भी ज़्यादा कमा सकते हैं। लोगों की अपॉर्चुनिटी व्यवसायों पे डाका डाला जा रहा है और लोगों को अननेसेसरी गरीबी रेखा से नीचे धकेला जा रहा है। फिर निःशुल्क राशन दे के मुंह खाए आंख शरमाए और इस तरह करके दबाव में कि देश बोल नहीं पाएगा और चुपचाप वोट भी इसी आधार पे अपना फोटो लगा लगा के पूरे देश के पेट्रोल पंपों पे फोटो चिपके हुए हैं प्राइम मिनिस्टर के। इससे बड़ा क्या तानाशाही वाला मामला होगा। देश के पेट्रोल पंप पे अगर कोई एडवर्टाइजमेंट होनी है तो वो देश के लोगों की होनी है, न कि किसी प्राइम मिनिस्टर की या किसी मुख्यमंत्री की। ये इस तरह से जो भी है ये इलीगल है। देश के लोगों को इन सब चीज़ों का विरोध मन से तो कर ही रहे हैं। समय आने वाला, मुझे ऐसा लगता है इलेक्शन से पहले देश के लोगों में इतना रोष बाहर आएगा कि <clears throat> जो कि हम सुन रहे हैं लोगों से कि जितने भी ये फ़ोटो नेताओं के चिपके हुए हैं कहीं भी, चाहे वो किसी सीएम का हो चाहे किसी पीएम का हो, सब पे लोग कालिख पोतेंगे इलेक्शन से पहले।
ईवीएम को लेके आंदोलन दिखाई दे ही रहे हैं, लेकिन जो जो ड्राइवर का आंदोलन हुआ था उन्होंने इतना बड़ा आंदोलन मतलब बड़े स्तर पर करा था कि सरकार घुटनों पर आ गई थी, उन्होंने अपना जो कानून था वो वापस ले लिया था। लेकिन ईवीएम को लेके आप कुछ बड़े स्तर पर क्यों नहीं कर रहे हैं?
ईवीएम पे अभी देखो, अभी चालू हो गया मामला, हो सकता है हफ्ते दस दिन के अंदर इसके कुछ रिजल्ट आए और जब रिजल्ट आ जाएंगे हर डिस्ट्रिक्ट लेवल पे अगर प्रदर्शन हो गया तो इसी तरह हो जाएगा जैसे ड्राइवरों का। और ये ईवीएम वाले प्रोग्राम में बैलेट पेपर से इलेक्शन कराने में हम सब सहयोग लेंगे ना, हम फार्मरों का सहयोग लेंगे जिनके साथ गलत कानून बनाया था और जिनको तेरह महीने सड़कों पे रखा था। हम महिला खिलाड़ियों का समर्थन लेंगे, सारे खिलाड़ियों का देश के साथ जिनके साथ नाइंसाफ़ी हो रही है। हम सारे महिलाओं से समर्थन मांगेंगे कि जिस तरह महिलाओं की आवाज़ को दबा के या इस देश में बहन बेटियों को नंगा घुमा के मणिपुर जैसे मुद्दों पे ये सरकार नहीं बोल पाई, प्राइम मिनिस्टर वहाँ जा नहीं पाया, इधर उधर घूम रहा ढोंग फैलाने के चक्कर में, वहाँ तो गया नहीं जो उनकी संवैधानिक ड्यूटी है। तो ये सारा तमाशा देख रहे हैं और लोग इंतज़ार में हैं। कुछ लोग सामने आए कि अब सिविल सोसाइटी काफ़ी मजबूत हो गई है, काफ़ी लोग इकट्ठे हो गए, एक दूसरे से जुड़ रहे हैं और जुड़ काफ़ी लोग जुड़ गए हैं। ये लोग अब सामने आएंगे तो देखना देश में कितना बड़ा प्रदर्शन होगा।
जी, हमारे साथ एक और शख्स मौजूद हैं। सर, क्या कहेंगे जिस तरीके से ईवीएम को लेके तमाम चीज़ें नज़र आ रही हैं, तो लोकतंत्र खतरे में है क्योंकि ईवीएम हैकिंग हो रही है? तो
देखिए, वास्तविकता ये है कि जब कोई चीज़ सच नहीं है तो रिजल्ट तो सच नहीं होंगे। जिन देशों में ईवीएम का निर्माण हुआ उन देशों ने भी इस ईवीएम को बहिष्कृत कर दिया।
हाँ। जी।
वहाँ भी इलेक्शन बैलेट पेपर के माध्यम से ही हो रहे हैं, क्योंकि इसकी विश्वसनीयता हमेशा शक के दायरे में रही है।
जी।
आप आज देख रहे हैं कि साइबर लॉ, साइबर क्राइम इतना बढ़ गया है कि आप एक टेलीफोन आपको आता है, आप अपना नंबर दे देते हैं और आपका तमाम रुपया जो आपके खाते में है वो सारा चला जाता है। तो इस बात की पूरी गुंजाइश है और जैसा आपने खुद ही कहा कि वकीलों ने और समाज सेवियों ने इस बात को प्रदर्शित किया प्रमाण के साथ कि ईवीएम की हैकिंग होती है और उसकी संभावना नहीं, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट इस बात की गुंजाइश है कि शासक दल अपने फेवर में ईवीएम को इस्तेमाल कर सकता है और इलेक्शन को इस तरह से रिग कर सकता है।
यहाँ दुर्भाग्य यह है कि जो सरकार है वो ही एक पॉलिटिकल पार्टी की सरकार बन के रह गई है।
जी।
एक पॉलिटिकल पार्टी को आज़ाद इंडिपेंडेंट होना चाहिए सरकार से। दुर्भाग्य है कि देश का प्रधानमंत्री एक पॉलिटिकल नेता होने के नाते वो सरकार की मशीनरी, सरकार के धन, सरकार की तमाम तकनीकी सहायता का दुरुपयोग अपनी पार्टी विशेष के लिए कर रहा है।
हम्म।
संविधान में इस बात की व्यवस्था है कि एक भारत के नागरिक अपने को एक धर्मनिरपेक्ष सरकार देते हैं। भारत के संविधान के प्रियम्बल में ये लिखा है, we the people of India constitute ourselves into a democratic social secular society. But where is एक सरकार, एक सरकार का मंत्री, सरकार के प्रधानमंत्री, सरकार ही एक धर्म विशेष के प्रति एक लोगों में भ्रम फैला रही है और लोगों में डिवीज़न क्रिएट कर रही है। तो जो सरकार इतना बड़ा संविधान के साथ विश्वासघात कर सकती है, अतिक्रमण कर सकती है, तो ईवीएम जैसे मामले में इसमें देर क्या लगती है? अगर आप ईमानदार हैं, अगर आप चुनाव जीतना चाहते हैं
हाँ।
तो आप आइए जनता के सामने, सशक्त रूप से आइए और बैलेट पेपर से चुनाव करिए, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। लेकिन आप इस भरोसे जीते कि हम चार सौ सीटें PARLIAMENT की जीतेंगे, क्योंकि आपको भरोसा है कि आप बटन दबाएंगे और अपने हक में वो चार सौ सीटें कर लेंगे।
जी।
तो इसलिए ईवीएम का हटाना नितांत आवश्यक है। और जहाँ तक समय सीमा की बात है कि भाई अभी दो महीने रह गए हैं, हम क्यों नहीं कर सकते? अरे सरकार चाहे तो एक मिनट में सारी ईवीएम को कूड़े को समुद्र में डाल दे और बैलेट पेपर रातों दिन अखबार सौ सौ पेज के अखबार, हज़ारों अखबार हिंदुस्तान में रोज़ाना छपते हैं, तो बैलेट पेपर छापने में क्या दिक्कत है?
जी, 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 हाँ जी।
सब बैलेट पेपर छप जाएंगे।
तो ये तमाम चीज़ें नज़र आ रही हैं कि बैलेट पेपर से चुनाव होने चाहिए। लगातार कॉन्फ्-, प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही है और उसमें लाइव दिखाया जा रहा है कि कैसे लाइव हैकिंग की जाती है। इस तमाम चीज़ों को लेके अब जनता की क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए।